जय श्री कृष्णा। जेठ के महीने में पीपल देव की कथा सुनने मात्र से ही आपकी हर समस्या का निवारण होगा तथा सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगे। तो चलिए सुनते हैं peepal devta ki katha कि कैसे पीपल देव ने एक गरीब ब्राह्मण और ब्राह्मणी को धन धान्य से पूर्ण किया। एक समय की बात है, किसी गांव में एक ब्राह्मण और एक ब्राह्मणी रहते थे। वे दोनों रोजाना पीपल की पूजा किया करते थे। बिना पीपल की पूजा किए ना ही वह अन्न ग्रहण करते, ना ही जल ग्रहण करते। जब भी वह ब्राह्मण देव पीपल की पूजा करते थे तो उन्हें एक आवाज़ सुनाई देती थी, मैं देऊं तू मांग, मैं देऊं तू मांग, अर्थात मैं तुम्हें देना चाहता हूँ, तुम मांग लो। यह बात सुनकर ब्राह्मण देव चिंतित रहने लगे। वे सोचते थे कि आवाज़ आखिर कहाँ से आ रही है, क्या पीपल के ऊपर कोई बैठा है या फिर इस पर किसी भूत प्रेत का साया है। यह सोचते सोचते और चिंता करते करते ब्राह्मण दिन ब दिन सूखते गए। जब एक दिन घर जाकर विचार करते करते बहुत समय बीत गया, तब ब्राह्मणी बोली, आप चिंतित क्यों हो? आप दिन ब दिन सूखते जा रहे हो। तब ब्राह्मण बोले, पूछो मत। वह बोली, आपको क्या चिंता है? तब ब्राह्मण बोले, मैं जब भी पीपल की पूजा करता हूँ तो उसमें से एक आवाज़ आती है, मैं देऊँ तू मांग। पता नहीं वहाँ कौन है, क्या कोई भूत प्रेत है? तब ब्राह्मणी कहती है, वह स्वयं ब्रह्मदेव हैं, क्योंकि पीपल साक्षात ब्रह्मदेव का रूप है, आप मांग लो। वह बोला, मुझे नहीं पता कि मैं क्या मांगूं। वह बोली, आप कहना, सोलह साल की काया दो, हजार साल की माया दो, बेटे पोते का परिवार दे, सारा सुख दे। ब्राह्मण अगले दिन फिर पीपल सींचने लगे। तब वही आवाज़ फिर से सुनाई पड़ी, मैं देऊं तू मांग, मैं देऊं तू मांग। तब ब्राह्मण देव बोले, मुझे सोलह साल की काया दे, हजार साल की माया दे, बेटे पोते का परिवार दे, सारा सुख दे। तब पीपल बोला, ब्राह्मण देखने में तो बहुत सीधे साधे लगते हैं, पर सारा कुछ मांग लिया। लेकिन पीपल देव ने कहा, जो तुमने मांगा वह सब तुम्हें मिल जाएगा। तब ब्राह्मण देव वहां से चल दिए और विचार किया, क्यों मैंने तो इतना सब मांग लिया, लेकिन पीपल देव ने कुछ किया तो नहीं। ऐसा ही विचार करते करते वह अपने घर को चल दिए और यही विचार करते करते वह अपने घर से आगे निकल गए। ब्राह्मणी ने यह सब कुछ देखा और ब्राह्मण को पीछे से आवाज़ दी, क्या आप अपने घर को ही भूल गए? तब ब्राह्मण देव कहते हैं, अपनी तो एक छोटी सी झोपड़ी थी, यह महल कब और कैसे बन गया? अभी तो थोड़ी देर पहले पीपल सींचने गया था तो झोपड़ी ही थी। तब ब्राह्मणी बोली, मैं आपको कहती थी ना, पीपल देव ब्रह्मा जी के रूप हैं और पीपल देव से मांगने से हमारे पास सब कुछ हो जाएगा। मुझे तो पीपल देव ने कुछ दिया ही नहीं, मेरे तो हाथ खाली हैं, मैं तो खाली हाथ आया हूँ, ऐसा ब्राह्मण ने कहा। तब ब्राह्मणी कहती है, पीपल देव ने तो हमें बहुत कुछ दे दिया, आप अंदर आइए और देखिए पीपल देव ने हमें क्या कुछ दे दिया। हे पीपल देव, मैं आपकी माया नहीं समझ पाया, आपने तो मुझे बहुत कुछ दे दिया। ताऊ ब्राह्मण देव ने पूरे गांव में ढिढोरा पिटवाया कि सभी लोग पीपल देव की पूजा करें। मान्यता है कि पीपल के पेड़ की पूजा खास तौर पर शनि दोष को दूर करने के लिए की जाती है। कहते हैं कि पीपल के पेड़ की पूजा से शनि देव प्रसन्न होते हैं। इसके साथ ही आर्थिक परेशानियां भी दूर होती हैं।
बैसाख तथा जेठ मास में विष्णु भगवान की पूजा और पीपल को सींचने का महत्व है। मान्यता है कि इस महीने भगवान विष्णु को सुबह, दोपहर और शाम को राम व श्याम तुलसी चढ़ाने से सभी पापों से मुक्ति मिल जाती है। इस महीने में तीर्थ स्नान के बाद पीपल को जल, कच्चा दूध व जल चढ़ाकर दीपक लगाने की शास्त्रोक्त परंपरा है। जेठ मास में प्रतिदिन पीपल देव को सींचने से सभी प्रकार की समस्या दूर होती है तथा हर मनोकामना पूर्ण होती है। हिंदू धर्म में पीपल के वृक्ष को सबसे पवित्र माना गया है। इस वृक्ष की महत्ता के बारे में स्वयं भगवान कृष्ण ने गीता में कहा है कि अश्वत्थ सर्ववृक्षाणां मूलतो ब्रह्मरूपाय मध्यतो विष्णुरूपिणे अग्रतः शिवरूपाय अश्वत्थाय नमो नमः। इसका मतलब है कि भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि मैं वृक्षों में पीपल हूँ, जिसके जड़ में ब्रह्मा जी हैं, तने में विष्णु जी और वृक्ष के अग्रभाग या पत्तियों में भगवान शिव साक्षात रूप में विराजमान रहते हैं।